फ्रेंड्स, लंबा काला घना बाल सबको पसंद आता है, पर आजकल के जो बच्चे हैं, लड़कियां थोड़ा लंबे बाल रखने के लिए पसंद नहीं करते हैं क्योंकि उन्हें टाइम नहीं मिलता है, पढ़ाई में बिजी रह जाती है। मैं आज पहली बार मेरी बेटी का ये दिखा रही हूँ, बाल कितने लंबे भी हो गए हैं और मुलायम भी हो गए हैं। मैं जो हेयर केयर रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, मेरे बाल पर अप्लाई करती हूँ, साथ ही साथ उसके बालों पे भी मैं अप्लाई करती हूँ और केयर करती हूँ। तो उसे तो टाइम नहीं मिलता है, पर मैं जो केयर करने से देखिए इसका बाल अच्छे से ग्रो भी हो रहा है और मुलायम भी हो गया है। तो मैं आगे आप लोगों को बहुत अच्छा तेल बना के दिखाऊंगी। ये तेल लगाने से जो दो मुँहे बाल होते हैं वो कभी नहीं आएंगे। बाल ज़्यादा रूखे सूखे हो जाएं तो अपने आप दो मुँहे बाल हो जाते हैं, इसलिए मैं आप लोगों को दिखाऊंगी आज ये गुड़हल फूल का तेल बना के हिबिस्कस फ्लावर का हेयर ऑयल मैं बनाऊंगी। उसके साथ मैं 100 मिलीलीटर कोकोनट ऑयल रखी हूँ। मैं यहाँ पे ये रेड कलर का जो गुड़हल का फूल होता है उससे ही रखी हूँ, 10 रखी हूँ। आप 100 मिलीलीटर कोकोनट ऑयल के साथ 7 से 10 इस तरह रेड वाला हिबिस्कस फ्लावर ले सकते हैं। और उससे आगे मैं तेल बना के आप लोगों को दिखाऊंगी। और मैं यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर लिखी हूँ ये गुड़हल फूल हमारे बालों के लिए कितना उपकारी होते हैं और हमारे जो डैंड्रफ प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करता है। दो मुँहे बाल तो अपने आप दूर हो जाते हैं और बालों का जो वॉल्यूम वो भी ज़्यादा हो जाता है, मुलायम हो जाते हैं और बाल अच्छे से ग्रो करता है। अभी तेल बनाना शुरू करेंगे। मैं पहले दिखा रही हूँ, ये जो फूल का डंठल है हमको इस तरह हटा देना है और गैस के ऊपर एक जगह में मैं रखी हूँ कोकोनट ऑयल, थोड़ा सा गर्म हो रहा है। उसके साथ हमको ये जो फूल रखे हैं 7 से 10 के अंदर जो मैं फूल रखी थी उसको दे रही हूँ। उसका डंठल को मैं हटा चुकी हूँ और मीडियम से फ्लेम को लो करके रखना है। 5 से 7 मिनट के अंदर ये तेल बन जाता है। बहुत इजी प्रोसेस है, पर ये फूल आपके आसपास है तो उसका फ़ायदा आप ले सकते हैं बालों के लिए। अच्छे से मैं मिला दे रही हूँ। उसके जो फूल में जो है पोषक तत्व वो अच्छे से तेल में मिल जाएगा उबल के। इस तरह थोड़ा थोड़ा उबल आ रहा है, मैं वेट कर रही हूँ। और कलर भी थोड़ा देखिए चेंज हो रहा है तेल का। जो फूल का कलर थोड़ा तेल में आ रहा है, उसका जो रस है मिल चुका है।
जब ये फूल अच्छे से तेल के साथ उबल के ड्राई हो जाएगा, आप लोग जान पाएंगे तेल बनाने के वक्त, उसी टाइम आप गैस को ऑफ कर लेंगे, तेल बन जाएगा। इस तरह देखिए मेरा जो फूल है ड्राई हो रहा है। अभी मैं एक दो मिनट के अंदर गैस का जो फ्लेम है ऑफ कर लूँगी। देखिए हो रहा है, तेल बन ही गया है। गैस की फ्लेम को ऑफ करके नॉर्मल होने तक हमको वेट करना है। उसके बाद छन्नी में छान के हम कांच के बोतल में स्टोर करके रखेंगे। पहले मैं एक कटोरी में, कांच की कटोरी में छान रही हूँ। ये जो फूल है तेल को अच्छे से सोख कर लेता है। हम छानने के टाइम निचोड़ निचोड़ के तेल को निकाल देना है। आप लोग वीडियो को कंटिन्यू करते रहिए। पर मैं एक बात बताना चाहती हूँ, बहुत सारे कमेंट आते हैं, आप जो हेयर ऑयल बना के दिखाते हैं कितने दिन तक हम लगाएं, डेली लगाएं या नहीं। आ, मैं आप लोगों को बता रही हूँ, आप लोग डेली लगाएं तो डस्ट अट्रैक्ट करता है, फंगल इन्फेक्शन होता है। जब शैम्पू करेंगे, कोई भी hair oil, homemade hair oil shampoo करने से एक दिन पहले लगा ले, बहुत अच्छा होगा। उसके बाद नेक्स्ट डे को आप लोग हर्बल शैम्पू से अच्छे से शैम्पू कर लें। कोई भी तेल हो, आपका हेयर प्रॉब्लम क्या है उसे आप देख लीजिए। मैं हमेशा बताती रहती हूँ कौन सा तेल किसी हेयर प्रॉब्लम के लिए कैसा काम देता है। आप लोग वीडियो को अच्छे से देखिए, समझे और आपका हेयर प्रॉब्लम कैसा है उसको देखते हुए हेयर ऑयल बना के यूज़ कर सकते हैं। कम से कम दो महीना एक हेयर ऑयल को यूज़ करने के बाद आप लोग अच्छे से उसका रिजल्ट जान पाएंगे। और शैम्पू करने के एक दिन पहले उसको यूज़ करें, बालों में अच्छे से मसाज करें। मैं आप लोगों को आगे वीडियो में अच्छे से बालों में लगा के दिखा दूंगी और अभी दिखा रही हूँ। इस तरह कांच के बटल में स्टोर करके सभी Homemade Hair Oil को रखना है। आज ये तेल को दिखा रही हूँ, मैं इस तरह कांच की बटल में रखती हूँ क्योंकि मैं हमेशा Homemade Hair Oil बनाती हूँ, इसलिए छोटे-छोटे कांच के बटल में भर के रखती हूँ। अभी मेरी बेटी का जो हेयर है उसको मैं आप लोगों को ऑयलिंग करके दिखा रही हूँ। इस तरह शैम्पू करने से एक दिन पहले अच्छे से देखिए स्काल्प के सेक्शन निकाल के हर जगह को आप इस तरह देखिए मैं लगा रही हूँ कैसे सभी जगह को ऑयल देना है, क्योंकि हम जब ये ऑयलिंग करेंगे बाल कभी भी रूखे सूखे नहीं होंगे, बाल हमेशा मुलायम रहेंगे और कभी भी नहीं झड़ेंगे, जड़ से मजबूत हो जाएंगे और शाइन भी करेंगे। तो आप लोग ऐसे करने से ही आपका बाल अच्छे से ग्रो करेगा, झड़ना रुक जाएगा, डैंड्रफ प्रॉब्लम भी नहीं होगा।
बहुत सारे टीन एज की लड़कियाँ क्या करते हैं, तेल लगाना उस उनको पसंद नहीं होता है, ऊपर से थोड़ा तेल लगा देते हैं, उसके बाद अगले दिन को शैम्पू कर लेते हैं। पर तेल जो लगाना है इस तरह अच्छे से, देखिए मैं किस तरह आप लोगों को दिखा रही हूँ, अच्छे से सभी जगह को, बैक साइड भी देखिए अच्छे से लगा ली हूँ और इस तरह लेंथ में भी हमको लगाना है। स्काल्प का जो पार्ट है अच्छे से लगाने के बाद जितना आपका लेंथ है, जितना लंबा बाल, उसको भी आप देख लीजिए कितना लंबा है। सभी जगह को, बाल के सभी जगह को आप लगा लीजिए, लेंथ में लगा लीजिए, स्काल्प में लगा लीजिए। सबको अच्छे से लगाने के बाद थोड़ा हल्का हल्का स्काल्प को मसाज करना है। जल्दी जल्दी रगड़ रगड़ के मसाज नहीं करना है, थोड़ा रिलैक्स में हल्का हल्का हाथों को दबाना है, स्काल्प को दबा दीजिए इस तरह। देखिए मैं किस तरह कर रही हूँ, आप ऐसे ही करिए। तो उसके बाद आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो अच्छा हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद बालों को जुड़ा करके रख लीजिए, अगले दिन को शैम्पू कर लीजिए, हर्बल शैम्पू से शैम्पू कर लीजिए। शैम्पू करने के टाइम भी थोड़ा हल्का हल्का मसाज कीजिए, अच्छे से साफ कर लीजिए बालों को। इस तरह बालों का केयर करने से बाल कभी रूखे सूखे नहीं होंगे और दो मुँहे बाल नहीं बनेंगे। तो ये तेल बनाना बहुत आसान, मैं आप लोगों को अच्छे से समझा दी हूँ और कैसे लगाना है उसको भी दिखा दी हूँ। फिर मिलूंगी नेक्स्ट रेमेडी के साथ। Thanks for watching, bye friends.